Hello friends, welcome back to our YouTube channel. Hope you all doing well. तो चलिए हम लोग आज CDP से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। यह वीडियो जो है आपके जनवरी CTET के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। बस हम लोग जो है क्वेश्चंस को देखते हुए चलेंगे और समझेंगे कि क्वेश्चन जो है कैसे आते हैं और कैसे हम लोग को जो है क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, वह कौन सा स्थान है जहां बच्चे की संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। तो बच्चे का जो संज्ञानात्मक विकास होता है इसको सबसे अच्छे तरीके से परिभाषित, पहला दिया है खेल का मैदान, तो नहीं है। सभा सागर, तो ये भी नहीं होगा। घर पे नहीं होगा। विद्यालय एवं जो है कक्षा पर्यावरण में उसके संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है। तो मानव विकास जो होता है ये वंशक्रम और वातावरण का जो है एक अच्छा योगदान होता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्न में से कौन सा बुद्धिमान बच्चे के लक्षण नहीं है। तो बताना है कि कौन सा जो है बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं होता। तो देखिए डी क्या दिया है, वह जो एक परिवेश में स्वयं को समायोजित कर सकता है, यह जो है बुद्धिमान बच्चे का लक्षण है। दूसरा है वह जो मूर्त रूप से सोच रहा है, यह भी सही है। नेक्स्ट है वह जो प्रभावपूर्ण एवं उचित तरीके से संप्रेषण करने की क्षमता रखता है, यह भी हमारा जो है सही है। ऑप्शन नंबर ए देखिए क्या है, वह जो लंबे निबंधों को बहुत जल्दी रखने की क्षमता रखता है, तो ये हमारा जो है बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समाज का सृजन करते हैं, इसका श्रेय किसको जाता है। तो इसका श्रेय जो है जीन पियाजे को जाता है और जीन पियाजे ने ही जो है संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था, यह भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, परिवार एक साधन है, तो परिवार किसका साधन है। तो परिवार जो है एक अनौपचारिक शिक्षा का साधन होता है, तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। सॉरी, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा और ये तो औपचारिक है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से किसका हिस्सा है। तो अवधारणाओं का विकास जो होता है यह मुख्य रूप से बौद्धिक विकास का हिस्सा होता है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, निम्न कक्षाओं में शिक्षण की खेल विधि आधारित है। तो शिक्षण की खेल विधि जो है ये किस पर आधारित होती है, यह विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित होती है।
अगला प्रश्न क्या है, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? तो पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता क्या नहीं होती है? तो पहला क्या दिया है, दल या समूह में रहने की अवस्था, बिल्कुल सही है। अनुकरण करने की अवस्था, ये भी सही है। प्रश्न करने की अवस्था, ये भी सही है। खेलने की अवस्था जो है नहीं होती। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, बच्चों को रुचि बनाए रखने के लिए आप कौन सी विधि का चयन करेंगे? तो बच्चों में रुचि, ये देखिए अगर आप टीचर ट्रेनिंग करेंगे या फिर इसमें भी जो है आप लोग को ध्यान देना पड़ता है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है। देखिए क्या दिया है, बच्चों की रुचि बनाए रखने के लिए आप कौन सी विधि का चयन करेंगे? तो पहला दिया है बच्चों को पढ़कर आने को कहेंगे और प्रश्न पूछेंगे, बिल्कुल गलत। स्वयं गतिविधि करके तथा बच्चों को बताएंगे, यह भी नहीं है। आप गतिविधि में बच्चों को शामिल करेंगे, यह भी नहीं है। बच्चों को स्वयं गतिविधि करने के लिए देंगे, बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, मूल्यांकन किया जाना चाहिए। तो मूल्यांकन कैसे किया जाना चाहिए? पहला दिया है मूल्यांकन से बच्चे पढ़ेंगे, नहीं ऐसा नहीं है। इससे बच्चों की उपलब्धि का पता लगता है, बिल्कुल नहीं। बच्चों को सीखने के स्तर का ज्ञान होता है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। मूल्यांकन से क्या होता है कि बच्चों को सीखने के स्तर यानी बच्चा कितना सीख पा रहा है, कौन सा बच्चा कमज़ोर है, कौन सा बच्चा को कहाँ दिक्कत हो रही है, ये सारी चीज़ें आप मूल्यांकन से ही पता लगा सकते हैं। तो मूल्यांकन जो है एक बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, परामर्श का उद्देश्य है। तो परामर्श का क्या उद्देश्य होता है? तो परामर्श का उद्देश्य जो होता है बच्चों को समझना, बिल्कुल सही। बच्चों की कमियों का कारण पता करना, बिल्कुल सही। परामर्श का उद्देश्य होता है बच्चों को समायोजन में सहायता प्रदान करना, बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से जो है बच्चे अपने ज्ञान का सृजन स्वयं करते हैं, ये हमारा शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है। तो बच्चों में अगर आपको नैतिकता को की स्थापना करना है तो इसके लिए जो सर्वोत्तम मार्ग होता है, पहला दिए क्या दिया देखिए, उन्हें धार्मिक पुस्तक पढ़ाना, बिल्कुल गलत। नेक्स्ट देखिए, शिक्षक का आदर्श रूप से व्यवहार करना, बिल्कुल सही है। जब तक टीचर जो है बच्चों के लिए आइडियल नहीं होगा तब तक जो है उनके अंदर नैतिकता का की स्थापना नहीं होगी। जैसे टीचर जो है उसके अंदर कोई मोरालिटी ही नहीं है तो बच्चे क्या सीखेंगे? बच्चे भी तो वही बेकार चीज़ें, गालियाँ सीखेंगे। अगर गाली देता है टीचर तो अगर उसके अंदर कोई अच्छी अच्छी क्वालिटी नहीं है तो बच्चे कैसे सीख पाएंगे? तो नैतिकता की टीचर के अंदर भी नैतिकता का होना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए दिया उनका मूल्य शिक्षा पर मूल्यांकन करना, नहीं गलत है। उन्हें प्रातःकालीन सभा में उपदेश देना, यह भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, शिक्षक एवं शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए। तो शिक्षक एवं विद्यार्थी के बीच में कैसा संबंध होना चाहिए? स्नेह का होना चाहिए, बिल्कुल। विश्वास का होना चाहिए, बिल्कुल। सम्मान का होना चाहिए, बिल्कुल। तीनों जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है। तो एक अच्छा अध्यापक जो होता है वो विद्यार्थियों के मध्य जो है सहयोग की भावना को स्थापित करना चाहता है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, मानसिक रूप से स्वस्थ अध्यापक की विशेषता क्या है? तो मानसिक रूप से स्वस्थ अध्यापक की जो विशेषता होती है वह संवेदनात्मक रूप से संतुलित है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, शिक्षा का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य है। तो शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य जो होता है क्या होता है? आजीविका कमाना नहीं, बच्चों का सर्वांगीण विकास करना, बिल्कुल सही। शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य ही क्या होता है? बच्चे का सर्वांगीण विकास करना होता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, बच्चे की बुद्धि लब्धि 90 से 110 के मध्य है, वह है, तो वह बच्चा कैसा है? तो बच्चा कैसा है? सामान्य बुद्धि का बच्चा है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक मूल्यांकन शब्दावली का तात्पर्य है। तो व्यापक मूल्यांकन क्या होता है, तो इसको हम लोग को जानना है। तो व्यापक मूल्यांकन का जो अर्थ है शैक्षिक एवं सहशैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन है। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, दीक्षा द्वारा पूछे गए एक प्रश्न का उत्तर शिक्षक तत्काल नहीं दे सकता, शिक्षक की प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? तो शिक्षक की प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? पहला दिया है शिक्षक द्वारा दीक्षा को चुप करा देना चाहिए, बिल्कुल गलत। शिक्षक द्वारा दीक्षा का ध्यान बटा देना चाहिए, बिल्कुल गलत है। शिक्षक को कहना चाहिए मैं नहीं जानता हूँ, ये भी गलत है। नेक्स्ट देखिए क्या है, शिक्षक द्वारा इस प्रश्न का सही उत्तर बाद में समझ कर देना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बच्चों की जिज्ञासा शांत करनी चाहिए। तो बच्चों की जिज्ञासा कैसे शांत करनी चाहिए? पहला दिया है जब शिक्षक फुर्सत में हो, गलत। जब विद्यार्थी फुर्सत में हो, ये भी नहीं है। कुछ समय के पश्चात नहीं। बच्चों की जिज्ञासा कैसे शांत करनी चाहिए? तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा की गई है। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, आप अनपढ़ माता पिता के बच्चों को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं तो कैसे सिखाएंगे? पहला दिया है आप बच्चे से अंग्रेजी में बात करेंगे, नहीं। आप बच्चों को अंग्रेजी में बोलने के लिए बाध्य करेंगे, नहीं। आप बच्चे को मातृभाषा में बोलने से रोकेंगे, बिल्कुल गलत। आप उसे मातृभाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का प्रयास करेंगे। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के लिए लागू है? तो ये किसके लिए, कितने वर्ष के लिए लागू है? तो यह जो है सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के लिए जो है लागू है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए। तो शिक्षक को किसका ज्ञान होना चाहिए? पहला दिया है अध्यापन विषय का, नहीं, अध्यापन विषय का बिल्कुल यह भी है। बाल मनोविज्ञान का यह भी है, बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर ए और बी जो है दोनों राइट हो जाएगा। इन दोनों का जो है ज्ञान होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे है ऑप्शन नंबर डी, अध्यापन विषय और जो है बाल मनोविज्ञान दोनों का जो है ज्ञान होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बच्चे के विकास को शीर्षस्थ सिद्धांत के अनुसार निम्न में से सत्य कथन है। तो कौन सा सत्य कथन है? तो पहला दिया है विकास सिर से पैर की ओर होता है, ये जो है इनके अनुसार नहीं है। नेक्स्ट है विकास सिर से पैर, पैर से सिर की ओर होता है, यह भी नहीं है। तो इसमें से देखिए जो है कोई ऑप्शन सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, गार्डनर ने सतत बुद्धि का अधिमान निर्धारित किया, इसमें से कौन सा सही नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो ये कौन सा है? इन्होंने जो है स्थान संबंधी बुद्धि बताया, सही है। भावात्मक बुद्धि बताया, यह गलत है। उन्होंने अंतर्व्यक्ति बुद्धि, भावात्मक बुद्धि और जो है स्थान संबंधी बुद्धि बताया, भावनात्मक बुद्धि जो है नहीं बताया। ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, घटना और वस्तुओं के बारे में एक बच्चा तार्किक रूप से सोच सकता है, पियाजे के चरणों के संबंध में सही कथन है। तो सही कथन इसमें क्या है, अगर कोई बच्चा जो है घटना और वस्तुओं के बारे में तार्किक सोच रखता है तो उसका मतलब क्या है, वो मूर्त संचालन प्रक्रिया है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, सहयोगात्मक रणनीति की किस श्रेणी में महिलाएं निम्न में से संबंधित नहीं होती हैं? तो महिलाएं जो है किस में संबंधित नहीं होती हैं? ये जो है प्रतिरोध में जो है संबंधित नहीं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, वैयक्तिक विभिन्नता के मिलन के संबंध में एक अध्यापक की भूमिका होनी चाहिए। तो एक अध्यापक की भूमिका क्या होनी चाहिए? तो वैयक्तिक विभिन्नता के मिलन के संबंध में जो है क्या होना चाहिए? तो पहला देखिए दिया है, व्यक्ति के दृष्टिकोण, अभिरुचि और योग्यता को जानने का प्रयास, बिल्कुल सही है। व्यक्ति आधारित पाठ्यक्रमों को उनकी आवश्यकता के अनुसार समझने की कोशिश, ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों को जानने के लिए इसमें से कौन सा उपागम नहीं है? तो कौन सा उपागम नहीं है? पहला दिया है वार्तालाप कौशल, यह बिल्कुल सही है। बहुविकल्पीय कौशल प्रश्न यह जो है नहीं है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा।